Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 21 counseling के रिगार्डिंग NTA ने अपने वेबसाइट पर एक Public notice जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि नीट 21 का रिजल्ट जो फर्स्ट नवंबर 21 को डिक्लेयर किया गया था वो परसेंटाइल बेस पर हाईएस्ट स्कोर पर डिक्लेयर किया गया था। इसमें NTA की रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी ही है कि जो एनएमसी ने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया प्रोवाइड करवाया है उसके बेस पर रिजल्ट तैयार करना। कैंडिडेट ने जो कैटेगरी सबमिट किया है उसी के अकॉर्डिंग रिजल्ट और ऑल इंडिया रैंक प्रिपेयर की गई है और जो admission अथॉरिटी है वो इस ऑल इंडिया रैंक के बेस पर mbbs bds seat के लिए अपने मेरिट लिस्ट तैयार कर सकती है। जब कैंडिडेट ने अपने स्टेट में अप्लाई करेंगे, जो अपने स्टेट में अप्लाई करेंगे वे अपने स्टेट में जो उनकी कैटेगरी है उनके मुताबिक अप्लाई कर सकते हैं। स्टेट counseling अथॉरिटी अपने स्टेट counseling के अकॉर्डिंग मेरिट लिस्ट बना सकते हैं। ऐसा ही डोमिसाइल की कंडीशन में है। इसमें NTA का कोई रोल नहीं है। NTA द्वारा कोई भी डाटा में बदलाव नहीं किया जाएगा। तो इसमें कहने का मतलब ये है कि जो NTA ने रिजल्ट तैयार किया है वो कैंडिडेट ने जो कैटेगरी या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई है उसके अकॉर्डिंग ही तैयार किया गया है। जब एमसीसी की counseling होती है तो जो आपने application form में कैटेगरी दी है उसके अकॉर्डिंग एमसीसी की counseling होती है, लेकिन स्टेट में आप कैटेगरी चेंज कर सकते हैं। जैसे किसी किसी स्टेट की कैटेगरी, किसी किसी कैंडिडेट की स्टेट में कैटेगरी ओबीसी है लेकिन सेंट्रल में उसकी जनरल है, तो एमसीसी की counseling में वो जनरल काउंट होगा और स्टेट में वो ओबीसी में अपने counseling करवा सकता है। तो ये एक इसी के लिए इसमें एक ये नोटिस दिया गया है NTA की तरफ से कि जो कैंडिडेट ने डाटा प्रोवाइड करवाया है उसी के अकॉर्डिंग हमने रिजल्ट तैयार किया है। इसमें आगे लिखा है कि counseling के दौरान जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सेल्फ डिक्लेरेशन है, वेरियस डॉक्यूमेंट्स हैं एलिजिबल कैंडिडेट के, वो counseling अथॉरिटी द्वारा यानी कि रिस्पेक्टिव अथॉरिटी द्वारा वेरीफाई किए जाएँगे और इसमें NTA की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है इसमें। तो इस प्रकार का ये नोटिस दिया गया है। अगर आपको NTA से किसी के रिगार्डिंग कोई क्लेरिफिकेशन लेना है तो ये इसमें हेल्पलाइन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिए गए हैं, इस पर आप कॉल कर सकते हैं और मेल भी कर सकते हैं। तो एक ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी। NTA ने यही कहा है कि आप अपने स्टेट में कैटेगरी दूसरी जो आपकी एक्चुअल स्टेट की कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग counseling करवा सकते हैं और सेंटर की जो आपने application form में जो प्रोवाइड की है कैटेगरी उसी के मुताबिक एमसीसी की counseling करवा सकते हैं। तो ये काफ़ी सारे बच्चों का भी डाउट था, मेरे पास भी काफ़ी कमेंट्स आए थे कि हमने ऑल इंडिया में कैटेगरी ये फिल की है application form फिल करते समय, लेकिन क्या स्टेट में हम हमारी कैटेगरी चेंज कर सकते हैं क्या, जो एक्चुअल कैटेगरी है तो वो चेंज कर सकते हैं। तो नई अपडेट के साथ नए वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।